नमस्कार, मैं ashutosh rai आप सभी का स्वागत करता हूं बीएचयू वर्ल्ड के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। बच्चों, इस वीडियो में हम बात करेंगे BA arts plus social science का जो कंबाइंड एग्जाम होता है उसमें जनरल साइंस का जो पोर्शन आता है, जनरल साइंस जीएस जिसको आप लोग बोलते हैं प्यार से, जनरल साइंस के सिलेबस के बारे में कि ऐसा क्या पढ़ ले कि हम जीएस का क्वेश्चन आसानी से कर ले जाए, चुटकियों में कर ले जाए, हमको सारा क्वेश्चन आ जाए एग्जाम में। ऐसा कहाँ से पढ़े, क्या पढ़े और कितना पढ़े, ये सारी चीज बात करेंगे। ठीक है बच्चों, वीडियो को पूरा देखिएगा, इसके बिल्कुल भी मत करिएगा। देखिए बच्चों, जनरल साइंस साइंस बहुत वास्ट सब्जेक्ट है, पर आपके एग्जाम के हिसाब से बहुत कंसाइज पढ़ना है चीजें। ठीक है, जनरल साइंस बेसिकली तीन सब्जेक्ट्स में है आपके लिए अगर हम देखते हैं तो। एक है आपका फिजिक्स, फिजिक्स, एक है केमिस्ट्री और एक है आपका बायोलॉजी। ठीक है, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी। ठीक है, तीन सब्जेक्ट्स हैं आपका जो पढ़ने जनरल साइंस में। पर थोड़ा सा आप थोड़ा पीछे जाइए, इतिहास में पीछे जाएंगे जब अपने एग्जाम के पैटर्न को समझिए। आपका 2019 से पहले एग्जाम में क्या होता था, आर्ट्स और सोशल का अलग-अलग पेपर होता था। तो उसमें क्या, आर्ट्स में साइंस का वेटेज ज्यादा था पर सोशल में उतना ज्यादा नहीं था। उसमें 15 क्वेश्चन 16 क्वेश्चन आते थे, पर इसमें 3-4 क्वेश्चन ही, 5 क्वेश्चन, अधिकतम 6 क्वेश्चन आते थे। ठीक है, वो भी बहुत बेसिक। बच्चों आपको बता दूं, कहीं भी आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे बीए का सिलेबस, तो अगर कोई भी बनाया है सिलेबस आपको कहीं से उठा के कुछ सिलेबस बना देने से नहीं होगा। आपको मैं इस साल का पेपर दिखाऊंगा, इस साल का पेपर बताऊंगा, आपको एक एक चीज दिखाऊंगा, देखिएगा कि क्या क्या टॉपिक्स आए थे, एक एक टॉपिक्स आपको दिखाऊंगा। इतना डाइवर्स इस बार आया था क्वेश्चन कि लोग जो बोल देते हैं ये पढ़ लो, डिजीज पढ़ लो, हो जाएगा, बेसिक नाम याद कर लो, वैसा बिल्कुल भी नहीं है। उसके लिए आपको एकदम तैयारी सही से करनी होगी, सटीक करनी होगी बच्चों। ठीक है, पर 2019 में थोड़ा सा खेल ही बदल गया बच्चों, आपको पता है। उसमें जो थे पूरा पैटर्न ही बदल गया। बदले हुए पैटर्न में भी साइंस का वेटेज 6 क्वेश्चन था बच्चों, 6 क्वेश्चन का वेटेज था। और हाँ, ये सही था कि सारा क्वेश्चन बायोलॉजी का था। ठीक है, और जो बच्चे हमारा कैप्सूल देख के गए थे 2019 में, उनको पता है कि 5 क्वेश्चन डायरेक्ट कैप्सूल से ही लड़ गया था, और एक क्वेश्चन मैंने लेक्चर में डिस्कस किए थे, उसको जो बच्चे हमारा कोर्स लिए होंगे वो देखे होंगे। ठीक है, हमारा कोर्स जो लिए होंगे। तो देखिए, सबसे पहली बात कि सर साइंस के कितने क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, 2019 का मैंने बात किया, 2020 में मैंने बच्चों एक कैप्सूल जो इस साल दिया था उसमें एक्सपेक्ट किया था कि 10 से 10 क्वेश्चन मिनिमम आएंगे, 15 तक जा सकता है। और आपको पता है बच्चों 13 क्वेश्चन इस बार भी आए थे। तो एकदम मेरा जो भविष्यवाणी था, आपकी मेहनत दोनों सफल हुई और उसमें आपका बिल्कुल ऐसा साइंस का क्वेश्चन आ गया। इस बार भी मेरा एक्सपेक्टेशन यही है बच्चों कि 12 से 15 क्वेश्चन साइंस के आने ही आने हैं, और इस बार बहुत डाइवर्स होने वाला है। मतलब सिर्फ बायोलॉजी से क्वेश्चन नहीं आने हैं जो बच्चे एक्सपेक्ट करते हैं और जो लोग आपको डाइवर्ट करते हैं कि बच्चे बायोलॉजी पढ़ लीजिए बस हो जाएगा आपको। ठीक है, तो बिल्कुल नहीं होने वाला है। इसमें फिजिक्स केमिस्ट्री भी इस बार आने वाला है।
क्योंकि वो जनरल चीजें आपसे पूछना चाहते हैं। उनका जो दिमाग माइंड सेट है एग्जामिनर का, वो आपसे जनरल चीजें पूछना चाहते हैं, आपको साइंस नहीं, पूरा बायोलॉजी नहीं पूछना पढ़ाना चाहते हैं, क्योंकि आपको ओवरऑल वो ह्यूमैनिटीज के स्टूडेंट समझते हैं, ठीक है। तो देखिए बच्चों, सबसे बड़ी बात बच्चों कि ये पेपर जब साइंस में 12-15 क्वेश्चन सर आता है, क्या मैं साइंस, पहला सवाल आपका कि सर क्या मैं साइंस अगर छोड़ दूं तो मेरा सिलेक्शन नहीं होगा? बिल्कुल होगा यार। 120 क्वेश्चन में से अगर तुम 15 क्वेश्चन हटा भी दोगे तो 105 क्वेश्चन तो है ना तुम्हारे पास करने के लिए। पर यह बताओ कौन सा बच्चा 105 में से 105 सही करके आता है? तो हर सब्जेक्ट को वेटेज देना है। ये कभी नहीं तुम्हें सोचना है कि सर इसके 10 ही क्वेश्चन आते हैं, सर इसके 5 ही क्वेश्चन आते हैं तो मैं क्यों पढ़ूं। अरे यार तुम्हारे पास टाइम है। और खासकर जो बच्चे हमारे कोर्स में इनरोल्ड होते हैं उन्हें बता दूं मैं कि 15 से 16 लेक्चर में हम पूरा साइंस को कवर कराते हैं, ठीक है। तो मतलब एक लेक्चर पे एक क्वेश्चन, तो 16 घंटे में अगर आपका 15 क्वेश्चन कंफर्म हो जाए और आपको अगर उतना याद नहीं रह पाए तब भी मैं ऐसे पढ़ाऊंगा आपको, एक एक चीज दिखाऊंगा कि आप खाना खाते हैं तो डाइजेशन कैसे होता है, सांस लेते हैं तो कैसे सांस निकलती है, आपको कोई रोग होता है तो कैसे, विटामिन कौन सा फूड में कौन सा फ्रूट में कौन सा विटामिन होता है, ये सब कुछ आपको दिखा के पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो आपको एग्जाम वहीं पर याद हो जाना है बारह क्वेश्चन, तो बारह तेरह क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन के लिए आपको थोड़ा एफर्ट मारना पड़ेगा। तो पंद्रह सोलह घंटे में अगर हमें पंद्रह क्वेश्चन भी मिल जाए तो कम है यार। हमें कोई सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंस नहीं कम करना है कि इसमें इतने क्वेश्चन आते हैं तो हम नहीं करेंगे, ठीक है। तो साइंस पढ़ना बहुत जरूरी है। और जो बच्चे हमारा कोर्स लेना चाहते हैं पूरा डिटेल, जिसमें हम लोग बीए आर्ट्स सोशल साइंस की कोर्सेज देते हैं और भी सारे courses BA LLB LLB, nursing, biology, BSc biology, BSc math, BSc agriculture, सारी जानकारी डिस्क्रिप्शन में दी है। वहां से जाइए, हमारा ऐप स्टोर से ऐप डाउनलोड करिए शिक्षा वर्ल्ड के नाम से, और उसमें अपना कोर्स सेलेक्ट करके पेमेंट करिए और तैयारी को जान दीजिए आपने, ठीक है। तैयारी अभी से करना चालू कर दीजिए। अगर सेल्फ स्टडी मन बना रहे हैं तो करिए, क्योंकि लेट होगा जितना ज़्यादा एग्जाम आपका उतना ज़्यादा अगर नज़दीक आएगा आपके अंदर घबराहट बढ़ेगी। तो कोर्स लेना चाहते हैं तो अभी ले लीजिए, नहीं लेना चाहते हैं तो सेल्फ स्टडी करिए, पर अभी से पढ़ना चालू कर दीजिए बच्चों, ठीक है। देखिए तो मैंने आपको बता दिया कि आप अगर ऐसा नहीं है कि नहीं पढ़ेंगे तब भी सिलेक्शन नहीं होगा, पर कोई बच्चा 105 नहीं कर पाता मेरे बाबू, ठीक है। अब देखिए मैं बात करूंगा कि जैसे जब मैं पढ़ता था, ठीक है, आपका पढ़ने का तरीका मैं नहीं समझता हूं, पर मैं जब पढ़ता था, पढ़ाई अभी भी कर रहा हूं मैं, तो कोई भी चीज पढ़ने के समय मैं उसको तीन चीजों में बांटता था कि अरे यार इसका सिलेबस मैं पहले देखूं, फिर जब मैं जब मैं सिलेबस देखता था तो उसमें समझता था कितना आसान है सिलेबस, कितना पोर्शन आसान है जो मैं आसानी से कवर कर लूंगा, ठीक है, और कितना पोर्शन बहुत कठिन है। ये चीज मुझे हमेशा जानने की उत्सुकता रहती थी। तो आपका जो सिलेबस है उसको भी मैंने तीन भाग में बांटा, ईजी, मीडियम और हार्ड। पर जीएस में कुछ हार्ड होता ही नहीं है, तो हार्ड वाले सेक्शन को हम काटेंगे, ठीक है, और इसकी जगह हम फैक्ट लिखेंगे। क्या लिखेंगे? फैक्ट। तो इजी, मीडियम और फैक्ट। फैक्ट क्या होता है? जैसे आपका अभी गॉड पार्टिकल का क्वेश्चन आया था इस बार, ठीक है, कि गॉड पार्टिकल किसे कहते हैं, ठीक है, तो वो सारे फैक्ट है, वो आपको याद ही करने पड़ेंगे। मैं बोल दूंगा, कॉमेडी बना के बोल दूंगा, आपको ट्रिक निमोनिक्स बना के बोल दूंगा तो आपको याद हो जाएंगे, पर आपको पढ़ने पड़ेंगे, याद ही करने पड़ेंगे, ठीक है।
आपका जो जीएस होता है 80% इजी होता है। क्या होता है? 80% इजी होता है। 80% इजी होने का मतलब समझ रहे हो यार, अगर 12 क्वेश्चन आता है तो 9 से 10 क्वेश्चन तुम्हारा इजी ही आएगा, ठीक है। 15% मीडियम और 5% फैक्चुअल क्वेश्चन आते हैं। तो अगर फैक्ट तुम्हें याद भी नहीं होते यार, तब भी तो तुम पूरा क्वेश्चन लगभग लगभग कर ही ले रहे हो। मान लो 14 क्वेश्चन आए मेरी भविष्यवाणी के हिसाब से, तो तुम 13 क्वेश्चन करके आओगे और सही सही करके आओगे। 13 क्वेश्चन करने का मतलब उनतालीस नंबर का डिफरेंस। तो तुम्हें बता दूं बच्चों, 170 नंबर अगर मान लो, जैसे इस बार 190 या नंबर मान लो कट ऑफ गई तुम्हारी, ठीक है, तो उनतालीस नंबर इसमें जोड़ो 40 नंबर, तो तुम्हारा 230 नंबर अगर आ जाता है तो तुम हॉस्टल भी सिक्योर कर ले जाओगे। तुम्हारा सिर्फ सिलेक्शन नहीं, तुम हॉस्टल भी सिक्योर कर ले जाओगे। और 40 नंबर फोकट का मिल रहा है तो क्यों नहीं लेना चाहोगे रे बच्चों, बताओ, बिल्कुल लेना है हमको। आइए अब थोड़ा सिलेबस पर डिस्कस करते हैं। सिलेबस को मैं बेसिकली बांट रहा हूं तीन subject as according, physics, chemistry और बायोलॉजी, ठीक है। बायोलॉजी को थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे क्योंकि इसी से क्वेश्चन ज्यादा आना है, पर इस बार तीनों से आया था, कैसे दिखाते जा रहा हूं आपको, ठीक है। फिजिक्स से जो था इस बार आपका क्वेश्चन बाबू, जैसे देखो बेसिक क्वेश्चन जो होते हैं आपके, जैसे यूनिट्स के बारे में हम पढ़ेंगे फिजिक्स में, पढ़ना जरूरी है कि न्यूटन का कौन सा यूनिट है, सीजीएस सिस्टम में क्या होता है, ठीक है, एसआई सिस्टम में क्या होता है, अलग अलग वर्क का, पावर का, एनर्जी का, ये सब यूनिट्स पढ़ना पड़ेगा। इस बार नहीं आया था क्वेश्चन, पर अगले साल मेरा इंस्टीट्यूशन कर रहा है, आ जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। गॉड पार्टिकल के बारे में आया था, तो जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, गॉड पार्टिकल, ठीक है, इन सब के बोसॉन, इन सब के बारे में पढ़ना चाहिए, पढ़ेंगे हम लोग अपने लेक्चर में, ठीक है। और एक चीज और आया था बहुत इंपॉर्टेंट, न्यूक्लियर न्यूक्लियर फिजन और फ्यूजन। बम ब्लास्ट जो होता है ना, एटम बम, एटम बम इन्हीं सब प्रक्रिया से बनता है, पर उतना आपको डिटेल में एटम बम नहीं बनाना है, ठीक है। आपको बस पढ़ना है कि सन में फिजन होता है कि फ्यूजन होता है, फ्यूजन में क्या होता है, फ्यूजन में क्या होता है, ये एकदम पढ़ाएंगे, दिखाएंगे आपको, फिजन फ्यूजन यहीं पे दिख जाएगा, ठीक है, अगर आप लेक्चर देखेंगे तो, ठीक। फिजिक्स में बेसिक है, यूनिट्स वगैरह पढ़ने हैं और बेसिक चीजें यही पढ़नी, बहुत ज्यादा नहीं पढ़नी है, ठीक है। केमिस्ट्री भी थोड़ा सा इस बार आया था, जैसे अर्थ क्रस्ट में कौन से मिनरल होते हैं, मिनरल्स के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे हम लोग इसमें अच्छे से, ठीक है। दूसरा चीज थोड़ा हम ड्रग्स के बारे में पढ़ेंगे। ड्रग्स जो ये सब बॉलीवुड वाले ले रहे हैं वो वाले ड्रग्स नहीं है, ठीक है, वही है मेनली, तो वही ड्रग्स है, लेकिन हम इसको दवाई बोलते हैं, ठीक है। वो लोग ड्रग्स बोलते हैं, हम लोग दवाई बोलते हैं, साइंस के स्टूडेंट है ना, तो वही पढ़ेंगे, ठीक है, कि कैनेबॉइड्स के कैनेनॉइड्स के बारे में पढ़ेंगे, ओपियम के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, आपका सब सब जो जो आप सोच पा रहे हैं सभी ड्रग्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, कि कौन पत्ती से निकलता है, कौन स्टेम से निकलता है, कौन सुखा के निकलता है, सब कुछ इसको पढ़ेंगे। क्योंकि क्वेश्चन इस बार निकोटीन से आया था, निकोटीन जानते हैं ना, निकोटीन टोबैको में होता है, ठीक है, तो टोबैको में निकोटीन से आया था। अगली साल मुझे लग रहा है ऐसा ओपियम या कैनाबॉइड से क्वेश्चन आएगा, ठीक है, ठीक है, ओपियम वगैरह वही धतुरा गांजा वो सब हिंदी वाले बच्चे जो सुनना चाह रहे हैं, ठीक है, वही सब के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो यही फिजिक्स केमिस्ट्री में इतना हम लोग पढ़ेंगे, और थोड़ा बहुत केमिस्ट्री में और कुछ मैं बेसिक चीजें बताऊंगा, फैक्चुअल क्वेश्चंस उसमें भी जो आते हैं एक दो पन्ने का अपना वो भी पढ़ेंगे, ठीक है। अब आता है मेनली आपका इंपॉर्टेंट बायोलॉजी, ठीक है। तो बायोलॉजी में सबसे जो इंपॉर्टेंट यूनिट है वो है आपका ह्यूमन फिजियोलॉजी। क्या है बच्चों? ह्यूमन फिजियोलॉजी, ह्यूमन फिजियोलॉजी, ठीक है। मानव शरीर में जितनी प्रक्रियाएं होती है उन सारी प्रक्रियाएं को पढ़ेंगे बच्चों, वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप डाइजेशन लेते हैं, खाना लेते हैं, कहां कहां खाना आपका पचता है, कहां खाने को तोड़ा जाता है, कौन सा खाना कहां एब्जॉर्ब होता है, खाना कितने तरह का होता है, कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन। धरना पे बैठता है कोई तो सबसे पहले उसका कौन सा अंग वो होता है, गलता है, कार्बोहाइड्रेट पहले वो खाता है। डेली चलने के लिए आपको क्या चाहिए? कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन। तो क्या पढ़ेंगे इसमें? पहले हम न्यूट्रिएंट्स के बारे में पढ़ेंगे, वही कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन के बारे में, ठीक है। अन्ना हजारे अनशन पे बैठते हैं तो जब देखते हैं ना आप लेके एक दौड़ता है कि देखो उनके यूरिन में कीटोन आ रहा है कि नहीं आ रहा है, कीटोन आ गया तो उनको उठाना पड़ेगा, ठीक है, किस लेवल पे होता है, ये सब पढ़ेंगे एकदम एकदम एक एक चीज रिलेट करके। फिर आपका हम पढ़ेंगे डाइजेशन के बारे में, कैसे आपका डाइजेशन होता है खाना खाते हैं तो। फिर एक्सक्रीशन के बारे में पढ़ेंगे बच्चों, कैसे आप अपने वेस्ट को निकालते हैं शरीर से, ठीक है। फिर हम पढ़ेंगे लोकोमोशन, इंपॉर्टेंट, आप कैसे चल रहे हैं, ठीक है, हड्डियों की मदद से। तो हड्डियों के जोड़ को क्या कहते हैं, हड्डी के मसल्स के जोड़ को क्या कहते हैं, हड्डी के रोग के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। एक चीज मैं अभी लास्ट में बताऊंगा, इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। उसके बाद हम पढ़ेंगे आपका सर्कुलेशन, धमनियों में आपका जो खून बह रहा है उसके बारे में पढ़ेंगे, ब्लड के बारे में, ब्लड ग्रुप के बारे में पढ़ेंगे, कौन सा ब्लड ग्रुप है, कैसा है, ठीक है, कौन सा यूनिवर्सल डोनर है, कौन सा ब्लड ग्रुप क्या ए बी सबको दे सकता है, वो ब्लड ग्रुप सबसे ले सकता है, नहीं ले सकता है, क्या खो सकता है, ये सारी चीजों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद हम पढ़ेंगे आपका, इसी में हम पढ़ेंगे विटामिन के बारे में भी, हालांकि ये अलग है पर फिर भी इसी में पढ़ लेंगे, ठीक। इतनी सारी चीजों के बारे में, थोड़ा सा नर्वस सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे, उसके डिजीज इंपॉर्टेंट है। 2019 में क्वेश्चन आ गया था अल्जाइमर रोग के बारे में, दिमाग का रोग है, ठीक है, ठीक है, तो अल्जाइमर रोग के बारे में। तो ह्यूमन फिजियोलॉजी एक पोर्शन है जो आपको बायोलॉजी में खासा इंपॉर्टेंट है। दूसरा जो पोर्शन है वो है डिजीज, रोग। रोग बहुत इंपॉर्टेंट हो गया आज के जमाने में, ठीक है। रोग खासकर तब इंपॉर्टेंट हो जाता है जब उसका क्योर ना हो। जैसे कोरोना वायरस से लोग क्यों परेशान है, उसका क्योर नहीं है। जब तक क्योर जब किसी डिजीज का आ जाता है तो लोग उससे परेशान नहीं होते हैं, ठीक है। तो रोग इसीलिए आजकल बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको सारे रोग पढ़ने हैं, सारे क्या दो तीन हजार रोग है पूरी दुनिया में, तो ये थोड़े पढ़ने हैं आपको, वो रोग पढ़ने हैं जो आपके एग्जाम में आते हैं। जैसे रोग जैसे कई तरह के होते हैं, एक होता है ट्रेडिशनल डिजीज, खांसी बुखार जो नहीं आता है, कफ, ठीक है, टेटनस हो गया, ठीक है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, वायरल इन्फेक्शन हो गया, इन सब के बारे में, किस वायरस, कौन सा वायरल डिजीज है, कौन सा बैक्टीरियल डिजीज है, ठीक। दूसरा हमको पढ़ना है ट्रेडिशनल डिजीज के बाद जेनेटिकल डिजीज।
जैसे हीमोफोलिया, कलर ब्लाइंडनेस, अगर हमारे पापा में है तो मुझे होगा, मेरे बेटे में होगा, उसके बेटे में होगा, इस तरह से बेटे में होगा कि बेटी में होगा, यही सब सवाल आता है, ठीक है। मेरे नाना में है तो क्या मेरे में होगा कि नहीं होगा, ठीक है। ये जेनेटिक्स होता है, एक दूसरे से जनरेशन से जनरेशन जाता है, ठीक। जेनेटिकल डिजीज के बाद हम लोग पढ़ेंगे बच्चों, जेनेटिकल डिजीज के बाद हम लोग पढ़ेंगे डिफिशियंसी डिजीज, डिफिशियंसी डिजीज कि कौन सी विटामिन से कौन सा रोग होने वाला है, कौन सी चीज की कमी से कौन सा रोग होने वाला है, ये चीज पढ़ेंगे। और एक इंपॉर्टेंट फिजियोलॉजिकल डिजीज पढ़ेंगे। ये सब टर्म है यार, टर्म से परेशान ना हो, समझा रहा हूं ना कि फिजियोलॉजिकल डिजीज बोल दिए सर ये तो समझ ही नहीं आ रहा है, फिजियोलॉजिकल डिजीज नहीं, बिल्कुल नहीं, इससे घबराने की बात नहीं है। तो ये सब टर्म से बिल्कुल घबराने वाली बात नहीं है। फिजियोलॉजिकल डिजीज ये है कि जो तुम्हारे फिजियोलॉजी हो रही है, जैसे डाइजेशन हो रहा है तो खाने में भी रोग हो जाता है ना, जैसे जॉन्डिस हो जाता है लोगों को, सांस लेने में अस्थमा हो जाता है, और ब्लड का अगर डिजीज तुम देखोगे तो अलग अलग डिजीज हो जाते हैं आपके, ठीक है। फिर आप बात करेंगे जैसे न्यूरल डिजीज, मैंने बोला दिमाग का अल्जाइमर हो जाता है, बोन में डिजीज हो जाती है, ठीक है, बोन का हिलना जुलना जो बंद हो जाता है, बोन लॉक इंटरलॉक हो जाती है, तो उन सब चीज़ों का भी डिजीज पढ़ना है। तो डिजीज मेनली चार तरीके से पढ़ना है। तो जो डिजीज है, ये डिजीज कोई चैप्टर नहीं है यार, ये हर चैप्टर में पढ़ेंगे। जैसे देखो डिफिशियंसी डिजीज विटामिन में पढ़ लेंगे, विटामिन के अंडर पढ़ लेंगे, ठीक है। फिजियोलॉजिकल डिजीज ह्यूमन फिजियोलॉजी के हर चैप्टर में पढ़ लेंगे, जेनेटिकल डिजीज इसमें पढ़ेंगे, ट्रेडिशनल डिजीज उसमें पढ़ लेंगे, जब वायरस और बैक्टीरिया की वजह से रोग बताऊंगा तो पढ़ लेंगे, ठीक। अगला जो आपका टॉपिक आता है वो आता है बच्चों विटामिन्स। विटामिन्स विटामिन्स में मेनली आपका विटामिन का साइंटिफिक नेम, वो कहां पाया जाता है, कौन से सोर्स में, दूध में, दही में, फल में, फ्रूट में, किसमें पाया जाता है बताओ, और कितने तरह के होते हैं उन सारे, ठीक है, अलग अलग, ठीक। उसके बाद उनकी कमी से कौन सा रोग, अगर इतना पढ़ लिए विटामिन में से एक परसेंट ज्यादा नहीं आना है। हर साल एक क्वेश्चन विटामिन से आया है, दो क्वेश्चन भी आया। पिछली साल का क्वेश्चन मैं आपको बता दे रहा हूं, विटामिन से आया, विटामिन सी आया, वाटर सॉल्युबल वाला क्वेश्चन आया है, ठीक है। तो विटामिन से भी क्वेश्चन इतना आया है, ठीक। और एक और आजकल ट्रेंड हो गया क्वेश्चन पूछने का, जो ह्यूमन रिप्रोडक्शन से होता है। जैसे जब औरत प्रेग्नेंट होती है तो प्रेगनेंसी के कुछ टर्म होते हैं, ठीक है, जैसे पार्चुरेशन, प्लेसेंटा, ये सब टर्म से क्वेश्चन आ रहे हैं, तो थोड़ा बहुत वो सब चीजों पे भी हम जोर डालेंगे, ठीक। मेनली सिलेबस हमारा डिजीज, ह्यूमन फिजियोलॉजी, बायोलॉजी में डिजीज, ह्यूमन फिजियोलॉजी, विटामिन और यही सब थोड़ा फैक्चुअल चीजें के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। इतना हम पढ़ लेंगे तो हमारा बायोलॉजी पोर्शन कवर हो जाएगा। और जो भी छूटेगा थोड़ा बहुत, ठीक है, जो कभी उठान पठान कहीं का उठा के पूछ दिया है तो मिसलेनियस में कवर कर लेंगे। इतना अगर आप पढ़ते हैं बच्चों तो जीएस का सिलेबस कवर कर लेंगे। कहीं भी देखिए आपको सही से बीए का सिलेबस नहीं बताया गया बच्चों, इसीलिए अगर हमने सही से बताया, पूरा आपको लगा है अच्छा, तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करिए, आइए वहाँ पे हम आपसे बातें करेंगे। हमारा डिस्क्रिप्शन, यहाँ पे दिया हुआ है इंस्टाग्राम हैंडल, वहाँ आइए, हमसे जुड़िए हमारा और चीज़ों को फॉलो करिए, सबसे इंपॉर्टेंट है। और अगर कोर्स इनरोल होना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। मिलेंगे, चलिए आइए, अगर कोर्स इनरोल करेंगे तो अगले लेक्चर में, नहीं तो किसी इंपॉर्टेंट वीडियो में। तब तक अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, बिल्कुल मस्त रहिए।